गुफामा कायमना माटे संग्री राखिये सद्गुरु गुणातितानंद स्वामी के आ वातो तो फिरंगीनी तोपो जेवी छे येवो आपड़े वांचु हतु पण आजे आपड़े आपड़े रदैना अनुभवना आधारे कैशक्किये कि आपड़े जे वातो संबलिये छे येपन फिरंगीनी तोपो जेवी वातो छे ग्रंथियो ना पहाडो ने तोड़ी नाखे येवी अदभूत बल बरी वातो ये आजे आपड़े आपड़े वियास्पित उपरती पुझिपाद गुरु देवे संबलावे छे आपड़े ये कथा मृतने ताल योथी वदाविये अन एवीज कथा एवीज अदभूत महिमा भरी वातो जेम आपड़े पुझिपाद गुरु जे कहिए येम बपर पच्छी ना कथा सत्रन अंते व्याक्यान मलाना माध्यम थी असंब्रदायना एक महान ब्रमनिष्ट संत पुरुष परम्पुझिय सद्गुरु वरिये स्वामी सी रामकृष्णदाजी स्वामी येमना कंठे थी आपड़े दित्य सत्रन अंते सांबलेशू अत्यारे आपणी आ सभामा घणा घणा संतो भक्तो उपस्थित छे हुद्शव ददादा गुरुनो उद्शव छे एटले आम थो परिवार नुद्शव के हुए अटले परिवार ना दरिक सभ्धना अंतरमा केंके भी भावना होए कें भी मारे कहीं के हुँचे मारे के हुचे तो अमारा सरुवात छेले थी थाये छे तो त्यारे अमारा एक पार्षद नी एक साधक ए पोताना रदैनी भावना सभा समक्ष महराज ना चरणोमा दादा गुरुना चरणोमा गुरुजी ना चरणोमा ना आपसो ना चरणोमा समर्पित कर शे पस्तो प्रथम याद करेश काशी रही ने संगीत नो भ्यास करता हमारा हरसल भगत तेवाव से अने प्रसंगों चीत पुताना रदेनी उर्मिवने सभा समक्ष मुक्षे हरसल भगत याद पंगे परिस्पंदे विस्वमे तद व्यावस्तितं स्वामिनारायन स्रीमान स्वयम विजय देतराम सर्वा परिंग सर्वा उतारिंग इस्टदेव परमकृपाड़ु परमात्मा भगवां स्री स्वामिनारायन महाप्रभु और इस महत्सव में दिव्या स्वरुप और प्रगड बीराजमान पुजय पाद दादा गुरु कोठारी स्री नंद कि सर्दास जी स्वामि और जिनों के पुजय पाद दादा गुरु के एक एक गुन जिनों ने अपने जीवन में चरितार्थ किये हैं वैसे पुजय पाद गुरु देव और हमारे आमंतरन को मान देकर पिछले दो-दो दिन से हमारे महत्सों में उपस्थिद दांगद्रा गुरु कुल के महन और इससे बढ़कर भी कहू तो गुरुदेव ने आज कहा कि ब्रह्मा मुनी के परंपरा के सन पुझे देव कृष्णादास जी स्वामी, राम कृष्णादास जी स्वामी हमारे महुत्सव में महुत्सव के अध्यक्स अभी तो आज़िर नहीं है पुझे मोटा गुरु भक्ति की सुरदास जी स्वामी, पुझे मुनी वल्लप स्वामी, पुझे ब्रह्मसरु स्वामी और देश्वीत इस्ते उपस्थित प्यारे भक्त जन आज विक्रम सववत दोचार अर्शत का अन्तिम दिन है और हमारे मौत सव का दितिय दिन का पहला सवपान है मैं इस गड़ी को मेरे जिवन में बहुती बाग्या साली में अनुपव करता हूँ कि मुझे इस मंच पे मेरे रदे की उर्मी आपके समक्स रखने का मुझे मौका मिला है स्रीजी महाराज ने स्वयम हम पर एक रुपा करके महाराज ने अटनामृत में कहा है कि सत्पुर उसका योग उचसे बढ़कर कोई पुन्या नहीं है और मैं आज बहुत ही गवरव से और मैं मेरी जात को बहुत ही बागय साली मानकर और बड़बागी मानकर मैं यह कहता हूँ कि मुझे भी ऐसे गुरू मिले है जिसका योग मुझे यहां भी नहीं बलकि परलोकवी में भी मुझे साथ देगी आज हम उपस्ती थें इस मौत्सव में पुझे दादा गुरू उनकी तो क्या बात बताए पुझे गुरू देव उनकी चरित्रों की कता तो करने ही वाले मगर इन महान और वीरल पूरुस का जीवन ऐसा था कि केवल हमारे लिए ही नहीं बलकि पूरे स्वामिनारे ससंग समाज के लिए जिनका जीवन एक आदर्स मुमुक्सु के लिए एक दिवा डांडी रूप था वैसे पुझे पाद दादा गुरू कि इस मुर्ती में आज हम यह उस्तों मना रहे हैं और बड़ी बात तो यह है कि ए सद्गुरू समुर्ती महस्व में मुझे मेरी रदे की हुर्मी यहाँ पर बोलने का मौका मिलाए सच बात तो यह है कि मैंने इस पुरूस को देखा भी नहीं है नहीं मैंने इनके क्वांटेक में आहू मगर मुझे एक बात पकी मालूम है कि ए जो उन्होंने मुझे बक्सिस दी है न उसका मैं कभी रून नहीं चुका सकूँगा यह मेरे जीवन का बहुत ही बड़ा रून होगा यह दादा गुरू की मुझे बहुत ही बड़ी कुरुपा होगी कि यह इतनी बड़ी मुझे बक्सिस दी है और दूसरी बात मैं इस उस्सों में ठ्यांक्यू मेरे माता पीता को कहना चाहता हूँ कि जिन्होंने मुझे इस गुरुकुल में पढ़ने के लिए रखा उन्होंने आज मुझे यहां पढ़ने के लिए नहीं रखा होता तो आज में यहां जगा पे खड़ा भी नहीं होता और ऐसे सद्गुरु की चरण की मुझे प्राप्दी भी नहीं होती दो बस अंती में तो मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि दादा गुरु का जीवन तो सागर जैसा था मैं तो उनके जीवन के मुल्यों को पचाने के लिए प्रात्र भी नहीं हूँ मगर उनके जीवन के सद्गुनों का और पुजबाद गुरुदेव के जीवन का सद्गुनों के मैं थोड़ा मेरे जीवन में भी आसमन करू और सद्धेव महराज और गुरुदेव अपनी कृपा मुझे बनाए रखे जैस्वामी नाराण कोई सोच भी नहीं सकता इतने बड़े स्टेज पर इतने साधू के साथ बैठ कर यहां आकर के पहली दफे प्रवचन करना वो भी इंदी में लगता है बनारस का वायरस थोड़ा थोड़ा लग जुका है अभ्यास करे छे अने अभ्यास करता रहे यहमना परिवार नू नाम उज्वल करे एवी सव पगवान ने प्राठना कर जो आपड़े सव भक्त जुनो आए एक परिवार ना रूप मा यह महराज ने रिजोवा अपड़ा आराध्यने रिजोवा माटे उपस्ति थया चे त्यारे मारे आज याद करवा चे आ संस्थाना पाया नखाया त्यार थी आज दिवस सुधी जेवो रदैना भाव थी आ संस्थानी शेवा करे चे कदाच हुँ याम कईशको के त्यागनो मार्ग स्विकारवाना कारणे सरकारी कामकाजिनना काईदा की अभ्यासो मा अमारी क्षतिवो जे होई ये क्षतिवो नू निराकरण करवानू कारिय संस्थाने सदेव सुरक्षित राखवानू कारिय जमने निस्वार्थ भावे मानत्स येवाना रूपमा कर्यू छे, करता रहे छे और करता रेवाना छे येवा गुरुजीना कृपा पात्र सेलेस भाई आई पटेल एडवोकेट स्री आपड़ी सबामा उपस्तित थिया छे अपड़े तालियोना नाथ्थियोना अभिवादन करेशो, हुई अमना चर्णोमा प्रार्थना करेश, सेलेस भाई आई आउ, साथे चिरिंजेवी आकाश, येमने पण आप पुझेपात गुरुदेयोना आश्रिवाद पाऊ सेलेस भाई पदारो येमनों कार्यकषेत्र ग्षेत्र इकार्यकषेत्रने जने क्षेवानुक्षेत्र बनायूअचे आप ये सेवाना क्षेत्रमा संस्था ने येमने सदेव सहयोगाय पोचे परिणाम सुरूपे गुरुदेवनों आपर खूब मोटो राजी पोछे आपने तालियोती वधाविये पुझ ये मुनिवलब स्वामी ने विनंती करेश स्वामी आपने एक सरस्मजानो सेलेश बेख थोड़ी बार प्यारी राखो बीजोर आपर? आकाश ने? आकाश अमने मुनिवलब स्वामी सरस्थाफो बान छे सहे बात अमारू सनमान न थी आज संतो नो गुरुजी नो राजी पोछे आ राजी पानो तमे सहर साधर भावे स्विकार कर्ष अमे जारे जारे आपनी समक्षाइवा छी आपनी व्यस्ततानी न न थी लिदी त्यारे आपनी व्यस्ततानी न न थी लिदी आपने मात्र आपनी एटलूज कयो छे कि स्वामी जी आ मारू क्षेत्र छे हुन सेवा करू छूने कर्तो रईष इस सेवा न उफळ आज आहिया राजी पाना स्वरूपे आपने संतो साफो बांदे चे, गुरुजी पन बेशब्दो केवा इचे चे, गुरुजी. बरोडा, ग्लोबल वाला, ये पने वा एचे, येना केस, येना थमा केस जायले, शुद्री जाय, अनने एडवोकेटमा अमारे सैलेज भेशे, एक आयू पटल साफ बिजा वड़ुजी राना, इपने आवडारा छे, पना, आ संस्थाना बक्तर छे, अनने कोईदी एक लाल प पने आवडाद काईन, गणिनतों वड़ी वड़ीने पन, हाची वाताज के, ये उनने के हारू लगाडवावने हम, पन संस्था के वरते सुरक्षितरे, आवड साहब सद्यवने माटे करता रेचे, मारा दिम प्रात्ना करूचू, मारा संस्था द्वरा, एमना द्वरा संस मारा याद करवा छे, आ महत्सवना प्रांगने, गणा-गणा देश-विदेशन भक्तजन उपस्तित छे, ये भक्तजनों ने यहां थे आसिरवाद अपावा छे, लोया धाम न्यूजरसी और निर्मान मा जेमने सिही फालो आईपो छे, ये भक्तों ने याद करेश, सव प रमेस मामा ने विननती करेश, रमेस मामा यहां स्टेज पर आवी गुरुजी पासे आसिरवाद नो हार स्विकार करशे, हार तो गणाई छे, पन आ हार येजमानों ने आगंतुकों ने कवचुक, आ हार कालेज ये संतोय धारन करेश पुलनी चादरों, ये प्रसादी रू पहार छे, फुलनी चादर माथी बनावे लो हार छे, तो ये हार रमेस मामा ने धारन करावी गुरुजी आसिरवाद आपसे, साथे वेश्ट वर्जिन याथी अमारा स्नेही वल्लब आपा पदार आचे, तेवो ने पन विननती करेश, तेवो पदार शे, आसिरवाद नो ह पहार स्विकार करशे, भुपेन भै, आओ तो मारे साथे सनेही मित्र आईवाचे, अमने पन ले आओ, आएवा भक्तों छे, आपने तो याँ इंडिया मां केवी शान्ती छे, कि भै, हपिसे ना जये ने समंदिरे जये तो चाले, जोब पर ना जये ने मंदिरे जये तो चा पन छताई, मारो अनुभाव छे, कि जारे फोन करो अने जिटलो समय मागो, घरना काम छोड़ी, आप भक्तों जनो सत्संग माटे पोतानू जिवन समर्पित करीने जिवी रहा छे, यवाज भक्तों छे, अमारे सनद भै, टिमबर भा, निजर सिती पदाय रहा छे, संदीप लंडन, सरबान वाला, संदीप भगत, जेने लंडन ग्यापचे, अमेरिका मा आखो गुर्कूल परिवार, लंडन मा आखो गुर्कूल परिवार उभो करिऊ छे, संदीप गन्षाम भाय, शिकागो थी पदाय रहा छे, दावल वाला गन्षाम भगत, पदारो, अमारे भरत अजो पंदर दिवस पेलाज आएवा ता पन गुरुजी आएवा त्यारे कयो के उत्सव मा लाब लेवानौ अटले याने तरत किदु गुरुजी उत्सव ना आगला दिवसे आविजेश गई काले बपोरे यहां इंडिया पदार्या अने त्यारे कथामा बे लाब लेचे अ यहाज यूत्साही युवक चिरायू बगत सभामा उपस्तित होई त्यावने पन प्रार्थना करेश अमारा संस्थाना स्री गणेस्ति अत्यार सुधी जमनी शेवार रही चे यहा गंशाम भाय रावजी भाय पटेल कंडारी वाला यहाज पन सभामा उपस्तित होई तो यहाज पन प्राथना करेश गंशाम भाय मुर्जी भगतना भाय पूपेंद्र भाय रंठड काकाना दिकरा आप स्विकार करशो, साथे अत्यारे एक अमारा पार्षत चे सर्जु भगत, येमनु प्रवचन आपड़े सांबलवो छे, तो सर्जु भगत ने विननती करिश, सर्जु भगत यां मन्चस्त थाशे, अन्य पोताना रदेनी उर्मिवो.